Hey guys welcome back to the channel super sonic Indian market एक ऐसा मार्केट है जहां पर बाइक्स को काफ़ी ज़्यादा प्यार किया जाता है। फिर चाहे वो 50 सीसी की हो, चाहे 100 सीसी की हो, चाहे किसी भी सेगमेंट की हो। बट आज स्पेसिफाइड मैं आप लोगों के लिए लेकर के आया हूँ top ten 400 CC category bike जो कि आप लोगों को इंडियन मार्केट के अंदर देखने को मिलती है। और अगर आप भी सोच रहे हो कि एक चार सीसी की बाइक ली जाए तो आप इन दस बाइक्स में से किसी न किसी बाइक की तरफ़ जो है वो डेफिनेटली जा सकते हो। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं इन बाइक्स के बारे में। और इस बाइक की लिस्ट में जो है आप लोगों के लिए सिंगल सिलेंडर बाइक्स भी अवेलेबल हैं ट्विन सिलेंडर भी और फोर सिलेंडर इंजन वाली बाइक्स भी जो है वो अवेलेबल है। तो बात करते हैं इन बाइक्स के बारे में। तो नंबर वन लिस्ट में जो रहने वाली है वो रहने वाली है ट्रायम्फ की स्पीड 400 अभी हाल ही में ट्रायम्फ की तरफ़ से ये बाइक लॉन्च की गई थी और काफ़ी ज़्यादा कमाल की ये बाइक है। लुक्स और डिज़ाइन के बारे में बात करी जाए तो भाई मॉडर्न फीचर्स के साथ ये बाइक आप लोगों के लिए अवेलेबल है, बट कहीं ना कहीं क्लासिक लुक जो है वो आप लोगों के लिए रखती है, जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल की है। प्राइसिंग के बारे में बात करूँ तो ये बाइक आप लोगों को ऑन रोड दिल्ली में ये बाइक आपको कॉस्ट करने वाली है two lakh eighty three thousand rupees के अराउंड में। थोड़ा बहुत ऊपर नीचे प्राइसिंग हो सकती है तो वो चीज़ देख लेना। बात करी जाए इंजन के बारे में तो थ्री हंड्रेड सीसी का इंजन मिलता है, जो कि 39.5 bhp का मैक्सिमम पावर जनरेट करता है और 37.5 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिल जाता है। बाइक के अगर मैं फीचर्स के बारे में बात करूँ तो आप लोगों को सिक्स स्पीड का गियर बॉक्स मिलता है, ऑल एलईडी सेटअप, यूएसडी सस्पेंशन, उसी के साथ अल्फा एच वन टायर्स आप लोग इस बाइक के अंदर देखने को मिलते हैं। सेमी डिजिटल कंसोल हो गया, ट्रैक्शन कंट्रोल हो गया, मतलब काफ़ी ज़्यादा कमाल की जो फीचर्स हैं वो आप लोगों को ये बाइक जो है वो ऑफर कर देती है, जो कि मुझे कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा पसंद आए। नेक्स्ट बाइक के बारे में बात करूँ तो हीरो और हार्ले डेविडसन के कोलैब से जो 440X को इंडियन मार्केट के अंदर लॉन्च किया गया है वो भी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त रहने वाली है। हार्ले की ये बाइक कहीं ना कहीं आप अपना सकते हो, बिकॉज़ अगर आप हार्ले की बाकी बाइक्स को देखोगे तो वो काफ़ी ज़्यादा महंगी रहती हैं, सबके अफोर्ड करने की बस की बात नहीं होती। बट अगर आप लोग सोच रहे हो कि भाई थोड़े कम पैसों में अगर मैं किसी बाइक को हार्ले डेविडसन की ओन कर सकूँ तो आप डेफिनेटली इस बाइक की तरफ जा सकते हो। हार्ले डेविडसन का जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है, क्रूजिंग टाइप की ये बाइक रहने वाली है। इस बाइक के अंदर आप लोगों के लिए तीन वेरियंट्स अवेलेबल हैं, डेनिम हो गया, विविड हो गया और एस मॉडल। तो ये प्राइसिंग का जो है वो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत डिफरेंस है। दो लाख इक्यासी हज़ार रुपये में आप लोगों को इसका बेस मॉडल देखने को मिल जाएगा और तीन लाख पच्चीस हज़ार रुपये में आप लोगों को देखने को मिलने वाला है इसका टॉप मॉडल। तो और फीचर्स के बारे में अगर मैं बात करूँ तो भाई फीचर्स की कोई भी कमी नहीं रहने वाली है। डुअल चैनल एबीएस मिलेगा, यूएसडी सस्पेंशन, ऑल एलईडी सेटअप आप लोग इस बाइक के अंदर देखने को मिलने वाला है, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी हो गई, कंफर्टेबल सीट्स हो गए, चौड़े चौड़े टायर हो गए, तो भाई आप लोगों को कोई भी कंप्लेन जो है इस बाइक से डेफिनेटली नहीं रहने वाली। बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट बाइक की तरफ। ये बेसिकली एक फोर हंड्रेड सीसी की कह सकते हो एक एडवेंचर सीरीज की बाइक है जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल की रहने वाली है और अभी हाल ही में ये बाइक को जो है इंडियन मार्केट के अंदर लॉन्च कराया गया है। यह दोस्तों Royal Enfied को तो आप सभी काफ़ी अच्छे तरीके से जानते होंगे और पिछले कुछ टाइम से भाई ये लोग इतना ज़्यादा ज़बरदस्त काम कर रहे हैं ना कि भाई मैं तो इन लोगों का फ़ैन हो गया। अभी हाल ही में इन्होंने अपनी Royal Enfied हिमालयन 450 को जो है इंडियन मार्केट के अंदर लॉन्च कर दिया है। यहाँ पर अगर मैं प्राइसिंग के बारे में बात करूँ तो तीन लाख ग्यारह हज़ार रुपये से शुरू होकर के लगभग तीन लाख अट्ठाईस हज़ार रुपये तक चली जाती है इस बाइक की प्राइसिंग। और आप लोग अपने हिसाब से देख लेना बिकॉज कलर में कहीं ना कहीं काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस जो है वो आते हैं। बात करूँ अगर मैं फीचर्स और बाकी चीज़ों के बारे में तो इस बाइक में भी काफ़ी ज़्यादा कमाल के फीचर्स मिल जाते हैं। इंजन के बारे में यहाँ पर अगर सबसे पहले बात की जाए तो चार सौ सीसी का इंजन मिलता है, जो कि 40 न्यूटन मीटर का टॉर्क और उसी के साथ साथ 40 बीएचपी तक का पावर जो है वो आप लोगों को जनरेट करके देता है। फीचर्स के बारे में बात करूँ तो भाई यहाँ पर आपको यूएसडी सस्पेंशन देखने को मिलते हैं, उसी के साथ साथ यहाँ पर ऑल एलईडी सेटअप यहाँ पे मिल जाता है। डुअल चैनल एबीएस हो गया, स्विचेबल एबीएस हो गया, टीएफटी डिस्प्ले जो कि राउंड आप लोगों को मिलने वाली है। तो फीचर्स की तो कोई भी कमी नहीं है। इस बाइक का जो कंपेरिजन है वो भाई आप लोग ए डी बी थ्री से होता है, जो कि KTM की तरफ से आती है। तो अच्छा खासा कॉम्पिटिशन जो है ये बाइक दे रही है। बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट बाइक यानी नंबर फोर की तरफ, और ये बाइक तो मतलब फोर हंड्रेड सीसी में अगर आपको सिंगल सिलेंडर कोई बाइक चाहिए ना तो ये बाइक जो है वो तबाही है। यहाँ दोस्तों अभी हाल ही में लॉन्च हुई KTM की तरफ से ड्यूक 390 मतलब जनरेशन थर्ड, और ये बाइक जो है वो काफ़ी ज़्यादा कमाल की रहने वाली है। बात करी जाए यहाँ पर भाई पूरी पूरी लुक्स और डिज़ाइन जो है सारी चीज़ें चेंज कर दी गई हैं। लुक्स और डिज़ाइन में डेफिनेटली आप लोगों को ये बाइक पसंद आ सकती है। उसी के साथ इंजन के बारे में बात करूँ तो जनरेशन थर्ड ड्यूक की जो है पूरी तरीके से भाई इंजन को चेंज कर दिया गया है। अब आप लोगों को 398 सीसी का इंजन देखने को मिलता है, जो लगभग 45 बीएचपी तक का पावर जनरेट करके देता है, और उसी के साथ साथ 39 न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल का रहने वाला है। अगर मैं बात करूँ सिंगल सिलेंडर में तो भाई आप डेफिनेटली इस बाइक की तरफ जा सकते हो। तीन लाख बासठ हज़ार रुपये में ऑन रोड ये दिल्ली मिल जाती है, और इस प्राइस में आप लोगों को ऐसी पावर ऐसे फीचर शायद ही कोई बाइक जो है वो ऑफर करती होगी। अगर करती है तो आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताना। वहीं अगर मैं बात करूँ इस बाइक के फीचर्स के बारे में तो भाई उंगलियाँ मतलब थक जाएंगी, मगर आप लोग यहाँ पे फीचर जो है वो खत्म नहीं होने वाले। सबसे पहले आप लोगों को टीएफटी डिस्प्ले मिलती है, क्विक शिफ्टर इस बाइक के अंदर मिल जाता है, कॉर्नरिंग एबीएस मिलता है, डुअल चैनल एबीएस मिलता है। उसी के साथ साथ अगर मैं बाकी चीज़ों के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर आपको यूएसडी सस्पेंशन फ्रंट में, रियर में मोनोशॉक एब्जॉर्बर्स मिलते हैं, और वो भी एडजस्टेबल, मतलब आप लोग उनको एडजस्ट जो है वो कर सकते हो। के अंदर आपको राइडिंग मोड्स देखने को मिलते हैं, ट्रैक्शन कंट्रोल मिलता है। भाई मतलब किसी भी फीचर्स की कोई भी कमी जो है वो नहीं रहने वाली। 110 सेक्शन का फ्रंट टायर, 150 सेक्शन का रियर टायर जो है इस बाइक के अंदर मिलता है, और ये बाइक जो है वो काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है। मतलब अगर आपकी शॉर्ट हाइट है तो आप डेफिनेटली इस बाइक की तरफ जा सकते हो, because पहले KTM की बाइक्स में काफ़ी प्रॉब्लम होती थी क्योंकि वो काफ़ी ज़्यादा ऊंची हुआ करती थी। तो ये बाइक जो है वो काफ़ी ज़्यादा कमाल की रहने वाली है, आप डेफिनेटली इस बाइक की तरफ जा सकते हो। बढ़ते अपनी नेक्स्ट बाइक की तरफ। ये बेसिकली आप लोगों के लिए रहने वाली है जिनको एक मतलब स्मूथ इंजन चाहिए, मतलब 400 सीसी का, तो डेफिनेटली आप इस बाइक की तरफ जा सकते हो। बात कर रहा हूँ कावासाकी की तरफ से आने वाली निंजा 400। जी हाँ दोस्तों, इस बाइक बाइक के कॉस्ट के बारे में बात करूँ तो ये बाइक आप लोगों को कॉस्ट करने वाली है पाँच लाख बानवे हज़ार रुपये, मतलब ऑन रोड दिल्ली में आप लोगों को प्राइसिंग बता रहा हूँ। बाइक जो है वो काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है, अपनी अपनी निंजा सीरीज से जो है वो काफ़ी हद तक इंस्पायर रहती है। बाइक के अंदर आप लोगों को थ्री हंड्रेड नाइन्टी नाइन सीसी का ट्विन सिलेंडर इंजन देखने को मिलता है, जो कि 44.7 बीएचपी का पावर जनरेट करता है, 37 न्यूटन मीटर का टॉर्क, 6 स्पीड का गियर बॉक्स मिल जाता है, और काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त ये बाइक रहने वाली है भाई। मतलब जिसको टॉप स्पीड लगाने का काफ़ी ज़्यादा शौक है, फोर हंड्रेड सीसी में थोड़ी पावरफुल मशीन चाहिए तो आप डेफिनेटली इस बाइक की तरफ जा सकते हो। जो मेरा मानना है भाई, मुझे तो काफ़ी ज़्यादा कमाल की लगती है। बाइक के अंदर आप लोगों को एलईडी सेटअप देखने को मिलता है, सेमी डिजिटल कंसोल देखने को मिलता है, एक स्मूथ इंजन मिलता है भाई। मतलब फोर हंड्रेड सीसी कैटेगरी में अगर आपको KTM की तरफ नहीं जाना तो आप डेफिनेटली इस बाइक की तरफ जो है वो जा सकते हो। बढ़ते अपनी नेक्स्ट बाइक की तरफ, जो कि अभी हाल ही में लॉन्च हुई है, और इस बाइक ने भाई सच बता रहा हूँ मतलब सबके होश उड़ा रखे हैं, चाहे वो KTM हो, चाहे यामाहा हो, चाहे कोई सी भी कंपनी हो। मैं बात कर रहा हूँ Aprilia की तरफ से आने वाली आर एस फोर फाइव सेवन के बारे में।
ये बाइक अभी तक भाई इंडियन मार्केट के अंदर नहीं आई थी, बट अब फाइनली लॉन्च हो गई है, बुकिंग भी स्टार्ट हो गई है। और जिस प्राइस पॉइंट पे ये बाइक आ रही है ना, वो काफ़ी ज़्यादा कमाल है। चार लाख अड़सठ हज़ार रुपये में आप लोगों को ऑन रोड दिल्ली देखने को मिल जाएगी। निंजा फोर से भी सस्ती रहने वाली है और उससे कहीं ज़्यादा पावर, कहीं ज़्यादा फीचर्स आपको इस बाइक में मिलेंगे। लुक्स और डिज़ाइन तो है ही कमाल के। बात करी जाए अगर इंजन के बारे में तो फोर हंड्रेड फिफ्टी सेवन का आपको ट्विन सिलेंडर इंजन मिलता है। फोर्टी सेवन बी के आसपास का पावर, फोर्टी थ्री न्यूटन का टॉर्क, सिक्स स्पीड का गियर बॉक्स। वहीं अगर मैं फीचर्स के बारे में बात करूँ तो वहाँ पे भी Aprilia ने कोई कमी नहीं छोड़ी है भाई। टीएफटी डिस्प्ले मिलती है, राइडिंग मोड्स मिलेंगे, डुअल चैनल एबीएस आपको मिलने वाला है, काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त लुक्स आप लोगों को तो मिलेंगे ही मिलेंगे। ऑल एलईडी सेटअप रहने वाला है जो कि काफ़ी ज़्यादा कमाल का लगा मेरे को। और मैं भी शायद सीट हाइट भी जो है वो ज़्यादा नहीं है, आठ सौ दस एम के आसपास में है, तो शॉर्ट राइडर्स भी जो है वो डेफिनेटली इस बाइक को चला सकते हैं। और भाई ट्विन सिलेंडर इंजन की बात जो होती है ना वो काफ़ी कमाल की होती है, तो स्मूथ जो है वो इंजन होते हैं, तो भाई आप लोग डेफिनेटली इस बाइक की तरफ जा सकते हो। इस बाइक का जो कॉम्पिटिशन है अभी हाल ही में लॉन्च हुई आर थ्री से कॉम्पिटिशन है, निंजा फोर हंड्रेड से है। तो भाई अगर आप लोग एक बेस्ट वैल्यू फॉर मनी देखते हो ना, तो भाई मेरी नज़रों में तो यही बाइक है जिसकी तरफ आप लोग जा सकते हो फोर हंड्रेड सीसी में, वो भी ट्विन सिलेंडर इंजन के साथ। करते हैं अपनी नेक्स्ट बाइक की तरफ, है ट्रायम्फ की तरफ से स्क्रैम्बलर फोर हंड्रेड एक्स। ये बाइक भी काफ़ी ज़्यादा कमाल की है, तीन लाख बारह हज़ार रुपये में आप लोगों को ऑन रोड मिल जाती है। इसके अंदर आपको ट्रायम्फ वाला ही इंजन देखने को मिलता है, थ्री हंड्रेड नाइन्टी एट सीसी का, चालीस बी एच पी का पावर, थर्टी सेवन न्यूटन मीटर का टॉर्क, सिक्स स्पीड का गियर बॉक्स। और ये बाइक थोड़ी सी ना मतलब काफ़ी अलग रहने वाली है, लाइक आप लोगों को हल्का फुल्का ऑफ रोडिंग वाला टच भी यहाँ पर देखने को मिलता है और उसी के साथ साथ मतलब थोड़ा सा मॉडर्न भी रहने वाली है। तो ये चीज़ जो है मुझे काफ़ी ज़्यादा कमाल लगी। अगर आपको ऑफ रोडिंग ऑफ रोडिंग भी करने की जरूरत पड़ती है ना तो आप डेफिनेटली इस बाइक से कर सकते हो। राउंड हेडलाइट्स आपको फ्रंट के अंदर देखने को मिलती है, एलईडी सेटअप है तो काफ़ी ज़्यादा कमाल का है। यूएसडी सस्पेंशन आप लोग यहाँ पर देखने को मिलते हैं, डुअल चैनल एबीएस हो गया। तो ये चीज़ें जो है वो काफ़ी ज़्यादा कमाल की रहने वाली है, जो कि पर्सनली मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है भाई। तो ये चीज़ आप लोग देख लेना, ये बाइक भी जो है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। बढ़ते अपनी नेक्स्ट बाइक की तरफ। ये बाइक उन लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहने वाली है और उन लोगों को रिकमेंड करूँगा जो उनको लॉन्ग टूर करना बहुत ही ज़्यादा पसंद है। जी हाँ दोस्तों, Bajaj की तरफ से आने वाली डोमिनार फोर हंड्रेड, ये बाइक भी जो है वो काफ़ी ज़्यादा कमाल की है और बेस्ट वैल्यू फॉर मनी मुझे बाइक अभी तक लगती है। दो लाख अस्सी हज़ार रुपये में आप लोगों की बाइक ऑन रोड मिल जाती है। बाइक के अंदर अगर मैं फीचर्स के बारे में बात करूँ तो फोर हंड्रेड सीसी का इंजन देखने को मिलता है, जो कि चालीस बी एच पी का पावर, पैंतीस न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है और उसी के साथ साथ काफ़ी ज़्यादा कमाल की आप लोगों को लुकिंग मिल जाती है। और ये बाइक डेफिनेटली भाई जिनको लॉन्ग टूर करना है ना उनके लिए काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त रहने वाली है। जितना मर्जी लंबा चलाओ कोई दिक्कत नहीं है। हंड्रेड एंड टेन सेक्शन का फ्रंट टायर, वन फिफ्टी सेक्शन का रियर टायर मिलता है, ऑल एलईडी सेटअप मिलता है और इसका तो एक टूरिंग वेरिएंट भी आता है, जो अगर आप लोग प्रॉपर टूरिंग के लिए ले रहे हो तो आप डेफिनेटली उस बाइक की तरफ भी जा सकते हो। तो बाइक भी जो है वो काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त जो है वो आप लोगों के लिए ऑप्शन रह सकती है। बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट बाइक की तरफ, जो कि क्यूजे मोटर्स की तरफ से आती है और ये बाइक जो है वो काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है because इसके अंदर आप लोगों को ट्विन सिलेंडर इंजन देखने को मिलता है। अगर आप नेकेड सीरीज की कोई बाइक देख रहे हो ना तो शायद आप डेफिनेटली इस बाइक की तरफ जा सकते हो। बाइक के अगर कॉस्ट के बारे में बात करूँ तो चार लाख तीस हज़ार रुपये के अराउंड आप लोगों को ये बाइक जो है वो कॉस्ट करने वाली है। ट्विन सिलेंडर इंजन के साथ आती है, फोर्टी बी एच पी आप लोगों के लिए जनरेट करती है, थर्टी सेवन न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करती है 186 केजी के आसपास आप लोगों को वेट मिलने वाला है 13.5 लीटर का फ्यूल टैंक। बात करी जाए फीचर्स में और सारी चीज़ों के बारे में तो ऑलरेडी सेटअप आप लोगों को मिलता है, डिजिटल कंसोल देखने को मिलता है और काफ़ी ज़्यादा अच्छी आवाज़ जो है इस बाइक की आती है भाई, जो कि मुझे पर्सनली काफ़ी ज़्यादा पसंद है। मतलब ट्विन सिलेंडर इंजन की बात ही अलग होती है भाई, जितना मज़ा आप लोगों को उसमें आएगा ना, जितना रैप करोगे उतना ही ज़्यादा मज़ा आता है। तो वो सारी चीज़ें हैं। बाकी अगर मैं बाकी चीज़ों के बारे में बात करूँ तो सीट हाइट के बारे में बात करूँ तो सेवन एटी फाइव एमएम मिल जाती है, तो शॉर्ट राइडर्स के लिए बहुत अच्छा ऑप्शन रहने वाला है। ग्राउंड क्लियरेंस वन फिफ्टी एमएम रहने वाली है। तो ये बाइक जो है वो काफ़ी एक अच्छा ऑप्शन हो सकती है अगर आप लोग सोच रहे हो फोर हंड्रेड सीसी में एक ट्विन सिलेंडर नेकेड बाइक अगर आप लोग लेना चाहते हो तो ये बाइक एक अच्छा ऑप्शन रहने वाली है। बढ़ते अपनी नेक्स्ट और लास्ट बाइक की तरफ, और ये बाइक जो है ना सबसे ज़्यादा महंगी रहने वाली है बाइक, वो है अभी हाल ही में लॉन्च हुई Kawasaki Ninja Z X four R. जी हाँ दोस्तों, प्रॉपर इनलाइन फोर सिलेंडर और प्राइसिंग जो है ना लगभग आप लोगों को साढ़े नौ लाख रुपए के आसपास में ये बाइक ऑन रोड पड़ेगी। 399 सीसी का इनलाइन फोर सिलेंडर इंजन आपको मिलता है, 76 bhp का पावर, 39 न्यूटन मीटर का टॉर्क, 6 स्पीड का गियर बॉक्स और फीचर्स की बाइक ऑलमोस्ट मेरे को लगता नहीं है कि कोई कमी है। गियर इंडिकेटर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलता है, टीएफटी डिस्प्ले देखने को मिलती है, तो काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त है। डुअल चैनल एबीएस आप लोगों को मिलता ही है, फ्रंट में आपको डुअल डिस्क देखने को मिलते हैं, रियर में आप लोगों को सिंगल डिस्क देखने को मिलता है। और उसी के साथ साथ अगर मैं बाकी चीज़ों के बारे में बात करूँ तो भाई मतलब इसकी कोई कॉम्पिटिशन ही नहीं है भाई मेरे हिसाब से। तो फ्रंट में आपको यूएसडी सस्पेंशन मिलते हैं, ऑल एलईडी सेटअप आप लोगों को बाइक में मिल जाता है। तो आप लोग मुझे ज़रूर बताना क्या लगता है आप लोगों को इस बाइक के बारे में, क्या नहीं लगता है, आपको महंगी लगती है नहीं लगती है। तो यही था वीडियो, I hope so आप लोगों को इन दस बाइकों में से कोई ना कोई बाइक तो पसंद आ जाएगी और कमेंट करके ज़रूर बताना हाँ भाई मेरे को ये बाइक जो है वो काफ़ी पसंद आई है। मिलते हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में।